कोविट-19 से देश और दुनिया में मची हुई है दहशत इसका सीधा सीधा असर बाजार पर देखने को मिल रहा है शेयर मार्केट जहां लगातार नीचे गिर रहा है वही जाहिर सी बात है कि आपकी जेग पर भी इसका अच्छा खासा असर होने वाला है कोविट-19 के दहशत के कारण बहुत सी चीज़े हो गई है महंगी तो बहुत सी चीज़ों के दाम हो गए है बहुत सस्ते तो आईए देखते हैं कौन-कौन सी चीज़े होई है महंगी और कौन-कौन सी चीज़े होई है सस्ती सस्ती चीजों के अगर हम बात करें तो COVID-19 के डर से लोगों ने बाहर निकलना गूमना फिरना छोड़ दिया जाहिर से बात है इसका सीधा असर पड़ता है टूर एंड ट्रैवल बिजनस पर छोटे होटलों से लेकर 5 सितारा होटलों तक ने अपनी सभी सेवाओं के दाम कर दे हैं काफी सस्ते वही दूसरी ओर देखा जाए तो हवाई सेवाएं लगबग 30 प्रतिशत तक सस्ती हो चुकी है महंगी चीजों के बात करें तो मास्क जो आज तक बजार में 10 से 20 उर्पय का मिलता था आज उसकी कीमत हो गई है 40 से 50 रुपय N95 के भारी डिवाण के कारण 300 से 400 रुपय में मिल रहा है बिल्कुल वैसे ही सेनेटाइजर के कीमत में ऐसा उचालाया है कि आज तक जहां देश की एक बहुत बड़ी आबादी सेनेटाइजर और मास्क से परिचित भी नहीं थी वहीं सेनेटाइजर और मास्क बाजार से बिल्कुल गायब होता नजर आ रहा है बात अगर ऑनलाइन क्लासेस और वर्क फ्रॉम होम की करें तो इन दोनों ने लब्टॉप, मोबाईल, कम्प्यूटर और इस तरह के इलेक्ट्रोनिक उपकरणों के दाम में कर दे है काफी ही जाफा तो बच्चों क्या आपने सोचा ऐसा क्यों हुआ होगा इस प्रश्ण का सीधा सा उत्तर है मांग यानि कि डिमांड COVID-19 के डर से जब लोगों ने मास्क पहनना शुरू किया मास्क की केमत बढ़ी सनिटाइजर का उप्योग करना शुरू किया सनिटाइजर की केमत बढ़ी क्योंकि मास्क की मांग बढ़ी इसनले उसकी केमत में वृद्धी हुई क्योंकि सेनिटाइजर की मांग बढ़ी इसने उसकी कीमत में वृद्धी हुई लोगों ने घूमना फिरना नौन विच खाना छोड़ दिया यह बिलकुल बंद कर दिया तो इन चीजों का प्रभाव जिन जिन वस्तू यह सेवाओं पर पड़ा वो चीजे हो गई काफी सस्ती कुल मिलाकर कहने का अर्थ यह है कि मांग और कीमत में ऐसा विपरीत संबंध है कि जैसे जैसे किसी वस्तू की कीमत घड़ती जाती है उसकी मांग बढ़ती जाती है और जैसे जैसे किसी वस्तू की कीमत बढ़ती जाती है उसकी मांग कम होती जाती है मांग और कीमत के इस पूरे नियम को हम एक तालिका के रूप में पढ़ेंगे क्या है मांग तालिका इसे जानने के लिए हम एक परिभाशा देखेंगे प्रोफेसर बेनहम के अनुसार एक बाजार में एक निश्चित समय में विभिन कीमतों पर किसी वस्तु की विभिन मात्राओं की मांग की जाती है जब इन्हें एक तालिका के रूप में रखा जाए तो वह मांग तालिका के रूप में जानी जाती है मांग तालिका को हम अर्थशास्र के अंतरगत अध्यान करने के लिए दो भागों में बाढ़ते हैं कौन-कौन से हैं वो दो भाग व्यक्तिगत मांग तालिका और दूसरा है बाजार मांग तालिका आई हम जानते हैं कि व्यक्तिगत मांग तालिका क्या है व्यक्तिगत मांग तालिका जैसा कि नाम से ही स्पष्ठ हो जाता है कि व्यक्तिगत एक निश्चित समय में बाजार में जिन जिन वस्तों की मांग जिस कीमत पर की जाती है उसको जब हम तालिका बद करते हैं तो एक व्यक्तिगत मांग तालिका का निर्माण होता है आए इसको और अच्छी से समझने के लिए हम देखते हैं व्यक्तिगत मांग तालिका का एक उ यहां पर हम देख रहे हैं कि सेब की कीमत जब 10 रुपे प्रती किलो थी तो उस वेक्ति की मांग 40 किलोग्राम सेब की थी जब सेब की कीमत 20 रुपे हो गई तो उस वेक्ति की मांग 30 किलोग्राम हो गई जब सेब की कीमत 30 रुपे हो गई तो उस वेक्ति की मांग सेब के लिए 20 किलोग्राम हो गई वैसे ही जब सेब की कीमत बढ़कर 40 रुपे हो गई तो उस वेक्ति की मांग सेब के लिए 10 किलोग्राम हो गई तो यहाँ पर यह स्पश्ठ हो जा रहा है कि जैसे जैसे सेप की कीमत बढ़ती गई उस वेक्ति दोरा सेप की जो मांग थी वो लगातार घटती गई यहाँ पर हमने वेक्ति गत मांग तालिका में मांग और कीमत के संबंद को देखा अगर हम इस तालिका के आधार पर एक ग्राफ का निर्मान करें तो देखते हैं कि कैसे सिति प्राप्त होती है यहां हमने रेखा OX वस्तु की कीमत के लिए लिए है और रेखा OY वस्तु की मांग के लिए यहां हम देख रहे हैं तालिका के नुसार जब सेब की कीमत 10 रुपय थी तो उसकी मांग 40 किलोग्राम सेब की थी जब सेब की कीमत 20 रुपय हुई तो उसकी मांग 30 किलोग्राम हो गई जब सेब की कीमत 30 रुपय हुई तो उसकी मांग घटकर 20 किलोग्राम हो गई ऐसे ही जैसे जैसे सेप के कीमत बढ़ती गई उसकी मांग कम होती गई यहाँ पर अगर हम एक वक्र का निर्माण करें तो आप देखेंगे कि बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरता हुआ एक वक्र जिसे हमने डी-डी वक्र का नाम दिया है यह हमको प्राप्त होता है तो बाएं से दाएं क्योंकि वो नीचे की ओर गिरता हुआ वक्र हमको मिल रहा है यह हमको बताता है कि कीमत और मांग के बीच ऐसा रुडात्मक संबंध है कि कीमत के बढ़ने पर मांग कम हो रही है और कीमत के कम होने पर मांग बढ़ जा रही है बिलकुल ऐसे ही हम बाजार मांग तालिका का अध्यान भी कर सकते हैं होता क्या है कि एक बाजार किसी एक व्यक्ति विश्यस के मांग पर आधारित नहीं होता बाजार में जैसे कि आपने पहले भी पढ़ा है कि बहुत सारे क्रेता और विक्रेता होते हैं अब अगर हम बाजार मांग तालिका का अधियन करते हैं तो यहाँ पर हम दो या दो से अधिक क्रेताओं की बात करेंगे एक उदाहरन के लिए हम मान ले कि एक बाजार में किसी वस्तु के दोक रेता है इसी अगर हम तालिका बद अध्यन करेंगे यानि कि बाजार मांग तालिका का निर्मान करेंगे तो आये देखते हैं कि कैसे इस्थिति प्राप्त होती है बाजार मांग तालिका का अध्यन हम यहाँ पर कर रहे हैं यहाँ पर वस्तु के दो क्रेता है A और B एक वस्तु हमने यहाँ पर माल लिया है सैनिटाइजर की एक बॉटल है जिसकी कीमत में लगातार वृद्धी हो रही है पहले जो सैनिटाइजर की कीमत 10 रुपय थी वहाँ पर A उसकी मांग 4 बॉटल की करता है और B उसकी मांग 5 बॉटल की करता है जैसे ही सैनिटाइजर की कीमत 20 रुपय हो गई A उसकी मांग 3 बॉटल करता है और B उसकी मांग 4 बॉटल करता है इस तालिका में आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे सेरेटाइजर की कीमत बढ़ती जा रही है A और B द्वारा उसकी की जा रही मांग घड़ती जा रही है अब हम इसका चौथा कॉलम देखते हैं जहां पर हमने बाजार की मांग को कैलकुलेट करने के लिए जो दो क्रेता है बाजार के कौन कौन से दो क्रेता है A और B इनकी सयुक्त मांग की आधार पर हम इसकी कैलकुलेशन करते हैं जैसे पहले हमने देखा A की मांग 4 थी और B की मांग 5 बोटल की थी तो पहली बाजार मांग तालिका में इसकी टोटल यूनिट आएगी मांग की 4 प्लस 5 नाइन दूसरे स्टेप में हमने देखा कि A जो है उसकी डिमांड 3 बोटल सेनिटाइजर की थी और B जो है उसकी डिमांड 4 बोटल सेनिटाइजर की थी तो यहां पर 4 और 3 यानि कि 7 बोटल जो है वो बाजार मांग तालिका की अनुसार उस वस्तू की उस दिश्चित समय में बाजार में मांग कहलाएगी तो इसी तरह से इस पूरी सारणी में A वेक्ती और B वेक्ती दोनों के द्वारा जो संयुक्त मांग की जाएगी उसका जो टोटल होगा यानि 4th कॉलम का जो टोटल होगा वो बाजार मांग तालिका के अनुसार वस्तू की मांग कहलाएगी अब अगर हम इस मांग तालिका के आधार पर ग्राफ का निर्मान करें तो यहां पर 3 तरह के ग्राफ बनेंगे तीन तरह के ग्राफ क्यों बनेंगे क्योंकि यहां पर वस्तू के दो क्रेता है एक A है दूसरा B है और तीसरा संयुक्त मांग यानि कि A और B की जो टोटल मांग है उसके अधार पर वो बन जाएगी संयुक्त मांग तो सबसे पहले हम बनाएंगे A वेक्ती की मांग का ग्राफ ए वेक्ती की मांग का ग्राफ बनाने के लिए भी हमने दो एक्सेस लिये हैं O X और O Y O X पर हमने वस्तु की कीमत रखी हुई है और O Y पर हमने वस्तु की मांग रखी हुई है यहां पर आप देख रहे हैं कि वस्तु यानि की सेनिटाइजर जब उसकी कीमत 10 रुपे थी तो उसकी मांग थी 4 युनिट जब उसके केमत, सनेटाइजर की केमत 20 रुपए हो गई तो उसकी मांग हो गई 3 यूनिट वैसे ही जब सनेटाइजर का मुल्य बढ़कर 30 रुपए हो गया तो उसकी मांग हो गई 2 यूनिट और जब सेनेटाइजर का मूले और बढ़कर 40 रुपय हो गया तो उसकी मांग हो गई एक यूनिट यह दर्शारा है कि जैसे जैसे सेनेटाइजर का मूले बढ़ा उसकी मांग लगतार कम होते गई तो जैसा कि हमने इसके पहले वाले ग्राफ में पढ़ा यहां पर भी डी-डी वक्र से हम देख रहे हैं कि यह जो ग्राफ है यह बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरता हुआ नजर आ रहा है यानि कि यह रुणात्मक संबंध को प्रस्तुत करता है कीमत और मांग के बीच बिलकुल ऐसा ही ग्राफ आप बी वेक्ति के लिए भी बनाएंगे और अगर हम सी वेक्ति के लिए ग्राफ कर निर्माण करते हैं तो उसके लिए हम हमारी पुरानी तालिका इस तालिका में जो फोर्थ कॉलम है उस फोर्थ कॉलम के आधार पर हम सयुक्त मांग तालिका कर निर्माण कर सकते हैं आई अब देखते हैं कि मांग के प्रकार कौन-कौन से हैं, मांग के तीन प्रकार हैं, पहला है कीमत मांग, दूसरा आय मांग, आय मांग को हम दो वस्तों के अंतरगत अध्यन करते हैं, इसमें पहली वस्तों हैं, उत्तम कॉलिटी के वस्तों हैं, जिने हम उत्कृष्ट वस् गिफिन वस्तुएं जिने हम non branded product कहते हैं तीसरा है आड़ी और तिर्ची मांग आड़ी और तिर्ची मांग के अंतरगत हम दो प्रकार की वस्तों का अध्यन करते हैं एक प्रतिस्थापन वस्तुएं और दूसरा पूरक वस्तुएं तो आए सबसे पहले देखते हैं मांग का पहला प्रकार याने की कीमत मांग वास्तों में कीमत मांग ही अर्थ शास्त्र में मांग की परिभाशा है जैसे कि हमने सीधा सीधा अभी तक हम पढ़ते आ रहे हैं कि कीमत और मांग दोनों एक दूसरे से प्रभावित होते रहते हैं अभी तक की क्लास में हमने जाना कि कैस से किसी वस्तू की कीमत बढ़ने पर मांग घट जाती है या कीमत घटने पर उसकी मांग कम हो जाती है अगर हम इस कीमत मांग को एक तालिका बद करने के बाद ग्राफ का निर्माण करें तो क्यूंकि हमने इसको पहले अध्यन किया हुआ है हमने एक हम देखते हैं कि किस तरह का ग्राफ हमको यहां पर प्राप्त होगा तो अगर हम कीमत मांग की बात करें तो सिंपल सा एक ग्राफ हम देखते हैं कि OX एक अक्षा जिस परवस्तू की कीमत, O मांग परवस्तू की मांग और यहां पर यह जो वक्र है अभी तक की इक अक्षा में जैसे हमने देखा बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरता हुआ हमको एक डी-डी वक्र प्राप्त होता है जो कि यह दर्शाता है कि कीमत और मांग में रडात्मक संबन्ध होता है अब मांग का दूसरा प्रकार यानि कि आई मांग की हम बात करें तो क्या है आई मांग जैसा कि नाम से इस पस्ठ है आई से संबन्धित जो मांग होती है किसी व्यक्ति की आई अगर बढ़ जाती है तो कई बार ऐसा होता है कि किसी वस्तु विशेश की मांग बढ़ जाती है या कम हो जाती है और कई बार ऐसा होता है कि किसी व्यक्ति की आय कम होने पर किसी वस्तु विशेस की मांग बढ़ती है या कम होती है तो कैसी वस्तुए हैं कौन सी वस्तुए हैं कब उसकी मांग बढ़ेगी कब उसकी मांग घटेगी इसको और अच्छे से स्पष्ट करने के लिए जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि हम इसको दो वस्तू के अंतरगत इसका अध्यन करेंगे पहला अगर हम उत्कृष्ट वस्तू है यानि कि ब्रांडेड वस्तू की अगर हम बात करते हैं तो उस पर क्या असर पढ़ता है किसी व्यक्ति की आय में व्रिद्धी का अगर किसी व्यक्ति की आय बढ़ जाती है उसकी आय पहले से ज़्यादा हो जाती है तो वो ब्रांडेड वस्तू को खरीदने की कोशिस करेगा क्योंकि हमने पहले भी जाना है कि प्रतेक व्यक्ति की ये इक्षा होती है कि वो एक आराम दायक और अगर जरूरत है तो विलासिता पून जीवन वो यह पन करना चाहता है तो जाहिर सी बात है कि अगर उसकी आय बढ़ेगी तो उतक्रिष्ट वस्तू की मांग बढ़ जाएगी यहां हम देख रहे हैं कि आय और मांग का जो संबंध है वो धनात्मक है क्योंकि आय बढ़ने के साथ साथ ब्रांडेड वस्तू की मांग भी बढ़ रही है तो आय और ब्रांडेड वस्तू की मांग को अगर हम ग्राफ द्वारा प्रदर्शित करें तो हमको एक धनात्मक संबंध वाला ग्राफ दिखाई देता है आये देखते हैं यहां पर हमने OX पर वस्तू की मात्रा लिया है OY पर हमने आय लिया हुआ है यहां हम देखते हैं कि जब उस व्यक्ति की आय O-N थी तो वहां पर वो वस्तू की कितनी मात्रा की मांग करता था O-Q लेकिन जैसे ही उसकी आय बढ़ गई यानि कि आप या पर देख रहे है O-N1 हो गई वैसे ही उस वस्तू ने इस ब्रांडड़ वस्तू की मांग को बढ़ा कर कहां तक पहुँचा दिया O-Q1 तक पहुँचा दिया अब यहाँ पर यह जो हमको वक्र दिखाई दे रहा है डीडी वक्र जो हमको दिखाई दे रहा है जो बिंदू P1 और P को कट करता हुआ आगे बढ़ रहा है यह दर्शारा है इसे हम कीमत मांग वक्र बोलेंगे और यह दर्शारा है कि किस प्रकार ब्रांडेड वस्तों के लि आप अगर हम बात निक्रिष्ट वस्तुई गिफिन वस्तुई जिने नॉन ब्रांडड वस्तुई कहते हैं उनके बारे में अगर हम बात करते हैं तो हम यहाँ पे देखते हैं कि जैसे जैसे किसी वेक्ति की आय बढ़ती है वो कोशिस करता है कि वो पहले से अधिक अच्छी यह पहले से अधिक branded वस्तू का उपयोग वो करें तो यहां क्या होता है कि जब उसकी आय बढ़ती है तो वो निक्रिष्ट वस्तू को यूज करना नॉन व्रांडेड वस्तू को यूज करना कम कर देता है तो यहां पर रिडात्मक संबंध आ जाता है यानि कि आय बढ़ी है लेकिन वो निक्रिष्ट वस्तू को यूज करना कम किया है तो यहां पर रिडात्मक संबंध देखने को मिलता है जिसको हम एक ग्राफ से इस तरह भी समझ सकते हैं रेखा OX पर हमने वस्तू की मात्रा यानि कि उसकी मांग की गई मात्रा ली है और रेखा OY पर हमने उस व् वेक्ति की आए O N थी तो वो कितनी वस्तू की मांग करता था O Q तक वो वस्तू की मांग करता था जहां हमको बिंदू P मिल रहा है जैसे ही उस वेक्ति की आए बढ़कर O N से O N 1 चली गई वैसे ही वो उस वस्तू की मांग को कम कर देता है यानि कि अब वो O Q वस्तू की तो आप यह देख रहे हैं कि उसका जो मांग का दाइरा था हो घट गया किन वस्तों के लिए निक्रिष्ट वस्तों के लिये नॉन ब्रांडेड़ चीजों के लिए तो साधारन सी बात है कि जब उसकी आय बढ़ती है तो वह ब्रांडेड़ वस्तू को यूज़ करना ज्याद तिर्शी मांग इसको इसलिए भी कहा जा सकता है कि यहां पर क्या होता है कि कीमत जो है वो किसी अन्य वस्तू की बढ़ती है और मांग जो है वो किसी अन्य वस्तू की घड़ती है कीमत और मांग का बड़ा उल्टा सीधा सा संबंध होता है इसलिए इसको आड़ी या तिर्श जैसे मने पहले बिटाया एक प्रतिस्थापन वस्तों का उधारन देखें तो हम देखते हैं कि कुछ वस्तों ऐसी होती है जिनको हम एक की जगात दूसरें को प्रतिस्थापित कर सकते हैं येनि हम दोनों में से किसी एक को यूज करें तो हमारी वही आवशक्ता संटुष्ठोगी जो हम चाह रहे थे सीधայ सवधारण है अगर हम चाय पीना चाह रहा तो हम कोफी चाहिसे या कम चाह सकते बयवारिक जिवन में देखा जाए तो कॉफी कीमत जो होती है वो ज्यादा होती है तो इसे लिए लोगों को चाए पीने के इक्षाय आद्ट बनी रहती है तो अगर कॉफी एक कप कोफी की कीमत अगर पचास रुपए है और वहाँ पर एक कप चाय के किमत 20 रुपए है तो ये दोनों प्रतिस्थापित वस्तों में क्या करेंगे हम कि कॉफी को हम छोड़ कर चाय से हम अपनी आवशक्ता को संतुष्ट कर लेंगे यहाँ पर क्या हुआ कीमत किसकी बड़ी कॉफी की लेकिन मांग किसकी बड़ी चाय की तो ये जो बस्तुए है वो कीमत और मांग को एक दूसरे में प्रतिस्थापित करते रहती है बहुत सारी चीज़ें से देखने को मिलती है आपको व्यभारिक जीवन में मिठाईयों के कई प्रकार होते हैं कुछ बहुत मेंगी होते हैं कुछ सस्ती लेकिन अगर मांग कीहों रगारे हैं तो दूसरे से बहुत सघन रूप से इनका संबंध होता है दूसरे बात अगर हम पूरक वस्तुए के करें हमने पहले भी जान लिया है कि पूरक वस्तुए कौन-कौन सी होती है दो ऐसी वस्तुएं जो एक दूसरे की पूरक होती है यानि कि एक के बिना दूसरे का काम बिलकुल नहीं हो सकता जैसे कि कार और पैट्रोल बीना पैट्रोल के कार नहीं चल सकती कार है और पैट्रोल नहीं है पैट्रोल भी यूजलेस है और पैट्रोल नहीं है कार है तो कार भी यूजलेस है तो यहां पर क्या होता है कि एक वस्तू की कीमत अगर बढ़ती है तो दूसरी की मा आना पड़ेगा तो हम वो कार को वहाँ पे लेना थोड़े दिन के लिए स्थगित कर सकते हैं तो हुआ क्या कीमत पैट्रोल के बढ़ी लेकिन मांग किसके कम हो गई कार की इस तरह की बहुत से चीज़े आप अपने व्यभारिक जीवन में देखते हैं जो बस्तों आपस में इतने गहराई से संबन्द रखती हैं कि एक के कीमत का दूसरे की मांग पर सीधा सीधा असर पड़ता है इसके अलावा मांग के कुछ और प्रकार भी हैं आए देखते हैं कौन-कौन से हैं इसमें है पहला संयुक्त मांग यानि कि दो बस्तों की मांग आपस में एक दूसरे से जुड़ी हो संयुक्त हो इनके अंतरगत हम देखते हैं कि अभी हमने जैसे पढ़ा कि कार और पैट्रोल दोनों एक दूसरे के लिए पूरक है किसी एक क्या भाव में दूसरे का कोई महत्त्य नहीं रह जाता तो अगर आप कार खरीदते हैं तो पैट्रोल की जो आवशक चलने वाला नहीं आपको उसको क्या कराना पड़ेगा रिचार्ज करवाना पड़ेगा है ना तो मोबाइल के लिए आपको सिम की जरूरत है रिचार्ज करवाने की जरूरत है तो यह दोनों मांग एक दूसरे से जुड़ी होई होती हैं वैसे ही दूसरा है व्यूत्पन मा जैसे कि मांग नाम से हिस्पस्ठaci कि उत्पन्न होने वाली मांग ऐसे सीधा सिधा देखा जाये तो व्यभारिक जीवन में इसका संबन्ध श्रम से ही होता है कि Uzis किसी भी वेक्ति द्वारा किसी विस्तु या सेवा की अगर मांग की जाती है तो उसका सीधा असर प्रोडक्शन यानि कि उत्पादन पर पड़ता है और उत्पादन के लिए जरूरत होती है श्रम की तो वहां पर अपने आप ही श्रमिकों की मांग बढ़ जाती है वैसे ही तीसरा है सामूहिक मांग यानि कि एक साथ उत्पन होने वाली मांग कुछ ऐसे चीजे हैं जो जीवन रक्षक है यानि जिने हम बोलते हैं जीवन जीने के लिए अति आवश्यक है जैसे रोटी कप्ड़ा और माकान ये वस्तों ऐसे हैं जिनकी मांग सामूहिक ूरू कपड़ा और माकान यानि कि जीवन जीने के लिए जो आवश्यक वस्तु है जिनको अनिवार आवश्यक्त की श्रेणी में रखते हैं उनकी मांग सभी इस्तर के लिए सामुहिक रूप से पर्याप्त मात्रा में की जाती हैं तो यह थे मांग के प्रकार अब आये देखते हैं क वस्तु की कीमत जिसको की हम अभी तक की कक्षा में पढ़ते आए हैं कीमत प्रत्यक्षसर डालती है मांग पे वस्तु की कीमत अगर बढ़ जाती है तो मांग बढ़ जाती है दूसरा तत्व है मौसम यह जलवाईू आपने देखा होगा कि ठंडे प्रदेशों में जहां कि जलवाईू बहुँट ठंडी है वहाँ लोग गर्म चीज़ों का प्रियोक करते हैं खाने में यप पहनने में उनी चीज़ों का प्रियोग करते हैं जिनसे उनको ठंधक से राहत मिल सके हैं जैसे हिमाचल के चेत्रों में आपने देखा होगा कि ठंडी की वज़ा से वहां लोग गर्म कपड़ों का बहुत ज्यादा प्रियोक करते हैं तो जलवायों के हिसाब से किसी भी व्यक्ति के आवशक्ताएं या उनके द्वारा उत्पन होने वाली मांग निरधारित होती है वैसे ही मौसम के अ प्रखने वाली चीजे जैसे की AC, कूलर इनकी मांग बढ़ जाती है तो कहीं न कहीं मांग जो है वो सेधी-सेधी जलवायों या मौसम से भी प्रभावित होती है उसके बाद है धन का वित्रण समाज में धन का वित्रण असमान है यही कारण है कि वेक्तियों को हम निम्न- अब ही नry मद्यम शरेडी में बाट देते हैं अभी हमने पढ़ा कि दो तरह कि वस्तोव का अध्यानम आर्थशास्थे में करते हैं रहता चीजना कुछ और कुछ यह इलासिता की विस्तों का प्रियोग वो लोग करते हैं जिनकी आय बहुत ज़्यादा होती है। कुछ चीजे ऐसी होती है जो बहुत आवश्यक है यानि जीवन जीने के लिए रोटी कपड़ा और मकान जैसे के मैंने बताया बहुत आवश्यक है। तो जो निम्न वर्ग या मध्यम वर्ग है वो कोशिस करते हैं कि कम से कम उनकी आवश्यक आवशक्ता तो पूरी हो सके। मध्यम वर्ग हमेशा ये प्रयास में रहता है कि कम से कम वो एक आरामदायक इस्तिती को प्राप्त कर सके। तो व्यक्तियों के स्थितिक अनुसार उनकी मांगे भी बदलती रहती हैं। उसके बाद है उभोक्ता की आय, अभी हमने देखा आय मांग का इत प्रकार है। जैसे जैसे किसी व्यक्ति की आय बढ़ती है, उसके द्वारा मांगी गई वस्तू की मात्रा में परिवर्तन होते रहता है। और ये परिवर्तन ब्रांडेड और नॉन ब्रांडेड दोनों प्रकार की वस्तों से प्रभावित होता है। अगला अगर हम देखते हैं तो भाविश्य में अगर किसी वस्तु की कीमत में परिवर्तन की कोई आशंका है तो वहाँ पर उस वस्तु की मांग कहीं न कहीं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है अगर मैं वैभारिक जीवन में आप से बात करती हूँ कि सबजी भाजी की हम रोज हमको जवरत पढ़ती है अगर हमको कहीं से पता चल जाए कि टमाटर का रेट आने वाले दिन में क्योंकि बारिश हो गई और कोई आपदा आ गई टमाटर का रेट बढ़ने वाला है सो ड़ी यसलश में कीमत परिवर्तन भी कहीं न कहीं मांग को प्रभावित करता है उसके बाद है उब्भोकता की रूची है या वह फैशन के कारण उसको प्रसंद है उसको चाहिए तो कई बार वो अपनी कम आय में भी उसको अपनी उसावशक्ता को पूरा करने का Será करता है